उधारण 6 एक शंकू का व्यास 12 cm और उचाई 8 cm है शंकू का वक्रप्रिष्ट और आयतन ज्याद कीजिए हल माना शंकू की त्रिज्य आर सेंटिमीटर उचाई H cm और तिर्यक उचाई L cm है दिया है शंकू की उचाई H बराबर 8 cm शंकू का व्यास 2 R बराबर 12 cm शंकू का त्रिज्य आर बराबर 6 cm शंकू की तीर्यक उचाई L बराबर वर्गमूल H की घाद 2 धन R की घाद 2 या बराबर वर्गमूल H उचाई जो है वो 8 है 8 की घाद 2 धन 36 है तो 6 की घाद 2 बराबर वर्गमूल 8 का वर्ग 8 गुणी ता चौशट धन 6 का की घाद 2 बराबर 6 गुणी चे 36 बराबर वर्गमूल चौशट और 36 का योग 100 और वर्गमूल 100 बराबर 10 सेंटी मीटर शंकू का वक्र प्रिष्ट बराबर पाई आर एल होता है तो पाई के इससान पे हमने पाई रखा गुणा त्रिज्य है 6 सेंटी मीटर और एल तिर्यकूचाई जो है हमारी हमने ग्याद किया 10 सेंटी मीटर 10 सेंटी मीटर बराबर 6 दाम 60 पाई वर्ग सेंटी मीटर इस तरह से हमने शंकू का वर्गर प्रिष्ट बराबर पाई आर एल सूत्र में आर के सत्रिज्य कमान 6 सेंटी मीटर और तिर्यकूचाई एल कमान जो हमने ग्याद किया था 10 सेंटी मीटर रखने पर 60 पाई वर्ग सेंटी मीटर ग्याद किया इसी तरह से शंकू कायतन बराबर एक बटा तीन पाई आर की खाद 2 एच बराबर एक बटा तीन गुणा पाई गुणा आर का मान है रतिज्या आर त्रिज्या का मान है 6 सेंटी मीटर 6 गुणी चे और उचाई है एच जो है उचाई 8 सेंटी मीटर है तीन एकम तीन तीन दूनी 6 छे दूनी 12 बारा थे 96 पाई घन सेंटी मीटर इस तरह से 96 पाई घन सेंटी मीटर हमने ज्याद किया शंकू का आयतन तो सबसे पहले हमने शंकू की तीरिया कुचाई L का कम मान जो है सूतर L बराबर वर्गूल H square S की घन दो धन R की घन दो में मुचाई और तीज्या कमान रखके 10 सेंटी मीटर ग्याद किया शंकू की तीरिया कुचाई फिर शंकू का वक्क प्रिष्ट जो है सूतर जो होता है पाई RL में तीज्या 6 सेंटी मीटर और तीरिया कुचाई 10 सेंटी मीटर का महान रखके 6 पाई वर्ग सेंटी मीटर ग्याद किया और उसी तरह से शंकू का अयतन जो है जो सूतर होता है एक बटतीन पाई आर की घाद 2H इसमें 36 cm और उचाई शंकू की उचाई 8 cm को रखा और हल करने के बाद हमें इसका उत्तर 96 पाई घंज सेंटिमेटर परापत हुआ यही सुधारण का हल होगा